बच्चों में इन्नोवेशन का सामत बठा लिए चाज्यों भारव की बच्चों ने यूँआ पीडिल हमेंशना खावित किया है कि वो 21 जदी में भारव कुण है उड़े अपनी जिम्ने जालियों का इतना है साथ चाज्यों सुच्छ भारवत धिनात की सब्सक्रता का तहुत बड़ा स्रे ये स्रे भी मैं आप बर्मेंट बैक्टों के सब भाई बैक्टों के एक निश्च पढ़ाएं जिनकी ते एक माता पीता का सपना यही होता है कि उसका बेटा जिन्दगी में कुछ अच्छा मुकाम हासिल करे हमारे साथ आकर्ष कौशल है और उन्होंने अपना नाम एकदम हरियाना के अंदर भारत के अंदर बुलंदियों पर पहुचा दिया है क्योंकि आज भारत के प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी जी की तरव से उन्हें सम्मानित किया गया है राष्ट्रिय बाल पुरसकार होता है यह पुरसकार वैसे तो राष्टपती भवन में दिया जाता है लेकिन COVID का ध्यान रखते हुए ये वर्चुल तरीके से दिया गया COVID का जब मुश्किल समय था लोगों को एक स्थान से दूसरे स्थान जाना था लोगों को ये नहीं पता चल पा रहा था कि वो positive है या negative है उस दोरान आकर्ष काम पर लगा हुआ था आप लोगों के लिए और उसने एक website बनाई जिसके जरीए आपको पता चल पा रहा था कि आपकी report क्या है सबसे पहले आकर्ष से बात करते हैं आकर्ष बहुत बहुत भदाई क्योंकि आपने ना सिर्फ करनाल का नाम बलकि हर्याना का नाम रोशन किया है किस तरीके का मूमेंट था जब प्रधान मंतरी आपको सम्मानित कर रहे थी जब मुझे पता चला कि मुझे आवार्ड मिलने वाले मैं बहुत excited था और मेरे को बहुत अच्छा लग रहा था मिले गर्व की बात थी कि इतना बड़ अवार्ड के लिए मुझे उन्हें लायक समझा क्या काम किया किस दोरान आपने काम किया और उसका क्या फाइदा हुआ जी फर्स वेब के टाइम पे लोगो रिपोर्ट नहीं मिल रही थी और उन्हें अगर सिक लीव चाहिए या हॉस्पिल मैंड वीशन चाहिए तो उनके पास कोई तरीका नहीं था क्योंकि उसके रिपोर्ट लगती है बाकी मेरा कंप्यूटर साइंस में बहुत इंटरस्ट है तो मैं वो डिगरी करूँगा और उसके बाद मैं एक टेक स्टार्ट अप खोलना चाहता हूँ जिससे लोगों की मदद हो सके और मैं ज़्यादा ज़्यादा चीज़े आर्टमेट कर सकूँ डॉक्टर गगन कोशल जी हमारे साथ है करनाल का एक जाना माना चहरा है वो गगन सर्फ बहुत बड़ी अचीवमेंट आपके लिए आपके बेटे के लिए और वो शायद खुशी के पल आपकी आखों में देखने को मिल रहे हैं बिल्कुल हमांचु थैंक्स उस चीज़ के लिए हम डेफिनेटली बहुत गरब महसूस कर रहे हैं कि ना सिरफ आकर्ष को बलकी इवन करनाल को एक सम्मान मिला परधान मंत्री जी के द्वारा देशबर में सरफ अनतिस बच्चों को यह मिला है तो यह काफी बड़ी बात है इस में सिलेक्ट होना इसका और उसके लिए सबसे पहले तो मैं करनाल के सिमों सर डॉक्टर योगेश शर्मा जिन्हों ने इसको सारा डाटा उपलब कराया साइट को बनाने के लिए और डी सी सर्ट मिस्टर निशान जादब जी जिन्नोंने इसके प्रोजेक्ट को पूरी इसके द्वारा बनाएगी है करनाल का मॉडल सक्सेश्फुल होने के बाइब गलत बोल रहा हूं या सही बोल रहा हूं वो मुझे नहीं पता लेकिन ऐसा मैं देखता हूं और इस बात से शायद आप भी सहमेत हो एक डॉक्टर का बेटा उसी फिल्ड में जाता है वो डॉक्ट किया क्यों नहीं आपने उस पे दबाव बनाया कि तुझे डॉक्टर बनना है तुझे स्पेशलिस्ट है उसको फॉलो करना चाहिए इसका शुरू से टेक में इंटरस्ट था गंपूटर साइंस में इंटरस्ट था सात्वी से यह कोडिंग की कर रहा है क्लासिस तो ऑनलाइ मिल पारी है तो सबसे पहले तो इसने करनाल कोवीड डॉट इन नाम की वेबसाइट बनाई जिस पर की डेली डैश्बोड था सीमो साब ने वो डाटा दिया फिर सीमो साब ने इससे पूछा कि क्या पैसा कर सकते हो कि हम रिपोर्ट नहीं दे पारे पेशेंट्स को कि पेश जिलों में तो कोई कल्पना चावला की तरह पोर्टल नहीं भी था तो फिर अंबाला से एक फोन आता है जी कि हमारा बना दो गे फिर जब अंबाला का बना धिरे दिरे काई डिस्टिक्स सरकारी डिपार्टमेंट बोल जब अंबाला की साइट पे आज 6-7 लाग के आसपस विजिट हो चुके हैं इसकी टोटल ग्यारा साइटों पे लगभग 26-28 लाग विजिट आज तक हो चुके हैं यह प्रोजेक्ट अगस 2020 में स्टार्ट हुआ था और मोर देन 15-16 लैक्स रिपोर्ट्स यह होस करती हैं इसकी 10 साइट किसी की भी मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जा जा रहे हैं उनमें से एक बच्चा करनाल का है माता जी हैं आकर्श की उनसे जान लेते हैं कितनी खुशी कितना अच्छा मूमेंट क्योंकि माही सबसे ज़्यादा ख्याल रखती है बेटे का अभी तीन दिन पहले जब हमें पता चला हमें वहां से फोन आया मेल आई कि यह आवर्ड के लिए सेलेक्ट हो गया तो पूरी फामिली में जो ग्रांट पैरेंट्स हैं पैरेंट्स हैं एक हर्च और उल्लास का महौल चाह गया खुशी इस बात की थी कि जो इसने मैनत की है वो रंग लाई है और इसके लिए इसको अवार्ड के लिए चुना गया है आकर्ष के लिए बलकि हर्याना के भारत के उन बच्चों के लिए जो कई बार इंटरेस्ट किसी और में और दबा कहीं और का अब तो मुझे लगता है ऐसा नहीं है पहले ऐसा जैसे आपने खुद ही बनना चाहते हैं कई बर पैरेंट्स भी उनको लगता है कि नहीं हम भी अच्छे सेटल हैं तो क्यों नहीं इनको भी उसी तरफ लेके जा सके लेकिन आज कल वो टाइम चेंज हो गया है बच्चे बहुत अलग लग क्योंकि इंटरनेट की वह से एक्सपोजर काफी है तो बच्चे खुद ही अपना फील्ड चूस कर लेते और क्योंकि हमने उमीद करते हैं जिन्दगी में और अच्छा आप आगे मुकाम हासिल करेंगे इस वीडियो को आप जादा से जादा शेयर कीजिए बच्चों पर दबाव नहीं होना चाहिए अगर दबाव नहीं होगा तो जिन्दगी में कुछ ना कुछ अच्छा जरूर कर जाएंगे आकर्श ने बहुत अच्छा काम किया क्या कुछ रहा बिलकुल आज प्रिधान मंतरी बाल पुरुसकार का वितरन था और ओलाइन तरीके से माननिया प्रिधान मंतरी जी ने दोहजार बाइस में देश भर के 29 बच्चों को ये पुरुसकार दिया जिसमें करनाल का हमारे यह सरकार की बहुत मदद की थी आर्टी पीसिया रिपोर्ट्स जो पहले अवलेबल नहीं होती थी एक पोर्टल के जरीए एक तो पोर्टल बनाया गया जिससे वो रिपोर्ट्स अवलेबल कराईगी दूसरा करनाल कोविट डोट इन वेबसाइट पे जितनी भी कोरोना से संब पोर्टल का फायदा उठाया तो मैं आकरश को उनके पूरे परिवार को बहुत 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 बढ़ाई देता हूं साथ ही आज राश्ट्रिय बालिका दिवस भी है उस संदर्ब में हमने करनाल की साथ बालिकाओं को प्रुस्क्रत किया है जिन्होंने अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स में विजेता बन करके और जिले का नाम रोशन किया है तो सभी साथों बच्चियों को भी मेरे तरफ से बहुत बहुत शुक्त हूं